अब घर पर ही करें अपना facial, पाएँगी दुल्हन जैसा निखार। क्लींजिंग, स्क्रब और फेस मास्क, ये तीनों स्टेप फॉलो करेंगे और आपको पार्लर भी नहीं जाना पड़ेगा। जी हाँ, आपके पैसे भी बचेंगे और वक्त भी। तो चलिए शेयर करते हैं आज की remedy. Hello friends, welcome back to my channel. तो आपको पता है कि शादियों में दुल्हन का आधे से ज़्यादा वक्त तो पार्लर के चक्कर लगाने में चला जाता है और साथ ही साथ हज़ारों रुपए भी। तो आज जो मैं आपको रेमेडी बताने वाली हूँ वो आपके पाँच साल से भी पुराने धब्बे हटा देगी, आपके चेहरे को एकदम ग्लोई ला देगी और आपका एक्चुअली निखार वापस आएगा। तो ट्राई करते हैं आज की रेमेडी। तो फर्स्ट स्टेप होता है हमारा क्लिनजिंग। मैंने कच्चा दूध लिया था, उसको मैंने फ्रिज में रख दिया जो काफ़ी ठंडा हो गया है और आपकी स्किन को अब बहुत अच्छे से नरिश करता है। प्लस ये ओपन पोर्स में से गंदगी को रिमूव करता है, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से टोन करता है। ये नेचुरल टोनर भी कहलाता है। प्लस कच्चे दूध में माइल्ड ब्लीचिंग इफेक्ट होते हैं जो आपके फेस के लिए बहुत अच्छे होते हैं। पाँच मिनट तक इसे अच्छे से क्लीन करके देन इसको वॉश कर लेना है। सेकेंड स्टेप हमारा है फेस स्क्रब। फेस स्क्रब बनाने के लिए हमने सबसे पहले क्लीन बोल लिया है और शहद लिया है। शहद आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, हाइड्रेट करता है, नरिश करता है और आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से सॉफ्टनेस वाला टेक्सचर देता है। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच शहद लिया है। शहद तो आप किसी भी सीज़न में कभी भी लगा सकते हैं, ऑयली, नॉर्मल या ड्राई स्किन के लिए भी बेस्ट होता है, किसी को भी इससे कोई हार्म नहीं होने वाला। <laughs> फिर मैंने यहाँ पे एक चम्मच चावल का आटा लिया है। ये मैंने घर में ही बनाया है, पर मेक श्योर ये आपका चावल का आटा महीन वाला होना चाहिए, मोटा मोटा नहीं होना चाहिए। फिर मैं यहाँ पे बोरो प्लस का एलोवेरा जेल ले रही हूँ क्योंकि इसमें विटामिन ई भी होता है। एक चम्मच एलोवेरा जेल इसमें मिक्स करना है। अब तीनों इंग्रेडिएंट को बहुत अच्छे से मिक्स करके एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। गाइस, जब भी आप facial करते हो ना तो स्क्रब बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्रोवाइड करता है क्योंकि ये आपके ब्लैक हेड, वाइट हेड पे बहुत अच्छे से वर्क करता है, डार्क स्पॉट्स को रिमूव करता है। जितना अच्छे से पेस्ट बनेगा उतने अच्छे से वर्क करेगा। अब जब तक मैं इसको फेस पे लगा रही हूँ, आप जल्दी से जाके मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में बताया करिए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। जब तक आप कमेंट नहीं करते हैं तब तक मुझे पता ही नहीं चलता है कि आपको पसंद आई या नहीं पसंद आई। तो फिर मैंने इसे जेंटली अपने हाथों से अपने फेस पे स्क्रब को लगा लेना है। अपने फेस पे जब भी भी लगाए अपनी नेक को ज़रूर कवर करिए। नोज़ के आसपास वाले एरिया पे अच्छे से जेंटली मसाज करिए। यहाँ पे black head, white head, dark spot जो भी होते हैं ना वो अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। फिर फॉरहेड पे बहुत ज़्यादा टैनिंग दिखाई देती है तो उस पर भी अच्छे से कवर कर लेना। गाइज, आपको दिख रहा है ये तेज़ तेज़, पर मैंने तेज़ तेज़ नहीं करा है। बहुत ही हल्के हाथों से मसाज करनी है। ज़्यादा तेज़ मसाज करने से आपके फेस के जो टिश्यूज़ होते हैं वो हर्ट हो सकते हैं, इसलिए बहुत अच्छे से पाँच से दस मिनट मसाज करने के बाद आपको अपना फेस क्लीन कर लेना है।
थर्ड स्टेप हमारा है फेस मास्क। फेस मास्क बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है क्योंकि आपका थर्ड एंड लास्ट स्टेप होता है, हमें टमाटर का जूस चाहिए। मैंने यहाँ पे दो टमाटर के जूस लिए थे फेस मास्क बनाने के लिए क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एक्सफ्लामेटरी इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपकी स्किन को बहुत ब्राइटन अप करते हैं। मैंने यहाँ पे चंदन पाउडर लिया है, इसे संदल भी बोलते हैं। चंदन पाउडर मिक्स कर लेना है इसमें दो चम्मच तक। आप सबको मालूम है दुल्हन की जब बात आती है तो चंदन पाउडर और पुराने ज़माने से चलता चला आ रहा है। इसमें ऐसे गुण होते हैं जो स्किन को अंदर से डीप क्लीन करके आपके चेहरे को बहुत अच्छा सा गोरा निखार देता है, इसीलिए दुल्हन पे सबसे ज़्यादा लगाया जाता है। और हल्दी तो हम कैसे भूल सकते हैं, हमने यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी ली है। दुल्हन का मामला है ना भाई, चेहरे पे निखार लाने के लिए हल्दी तो चाहिए ही चाहिए। ये आपके डार्क स्पॉट्स को लाइटन करती है, अंदर से पोर्स से गंदगी की रिमूव करती है, आपकी कोलेजन प्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है, तभी तो चेहरा निखर के आता है। ये तीनों ही प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे हैं आपकी फेस को क्लीन करने में। टमाटर में एंटी ब्लीचिंग इफेक्ट भी होता है जो डार्क स्पॉट्स पे, झाइयों पे, पिगमेंटेशन पे बहुत अच्छे से वर्क करता है। बहुत जल्दी चंदन पाउडर नहीं मिक्स होता है, इसलिए आपको धीमे धीमे इसे चलाते रहना है ताकि ये एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। फेस मास्क आप कभी भी लगाओ तो आपका स्किन पहले से क्लीन होना चाहिए, जबकि मैं स्क्रब कर चुकी हूँ तो फेस तो हमारा ऑलरेडी क्लीन होगा। और आप देख रहे हैं फेस स्क्रब के बाद ही हमारा फेस बहुत ज़्यादा ब्राइटन अप लग रहा है। मैंने इसको अच्छे से ब्रश की हेल्प से थिक लेयर लगानी है। अगर आपके पास ब्रश ना हो आप उंगली से भी लगा सकते हैं। अच्छे से लगा लेना है। गाइज आप फेस मास्क स्टोर करके रख सकते हैं, हफ्ते में दो से तीन बार लगा लीजिएगा। अगर आपको किसी पार्टी, शादी या अगर आपकी दुल्हन भी आप बनने वाले हो तो आप इसे दो से तीन बार लगा सकते हैं। लेकिन स्क्रब सिर्फ आपको हफ्ते में एक बार करना है। स्क्रब ज़्यादा नहीं करना चाहिए अपने चेहरे पे, बहुत ज़्यादा पोर्स ओपन होने लगते हैं। तो फेस मास्क जब आपको लगाना है तो आप इसको ज़्यादा से बना के स्टोर कर सकते हैं, मैंने आपको बता दिया। अच्छे से आईज़ के आसपास, नोज़ के आसपास, पूरे फेस पे इवन अच्छे से कवर कर लीजिएगा। फेस मास्क आपकी पोर्स को क्लोज़ करके उसमें से गंदगी रिमूव हो चुकी है सारी। अब आपकी स्किन को सिर्फ और सिर्फ चमकाने का काम करता है। तो आपको अपने फेस पे और नेक पे अच्छे से लगा लेना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, चेहरे चेहरे पे वर्क करते हैं और गर्दन में काम नहीं करते हैं, गर्दन पे कुछ नहीं लगाते हैं। उससे क्या होता है, चेहरे और गर्दन का दोनों का अलग अलग टोन हो जाता है, जो कि बहुत ख़राब लगता है। मेकअप आप कुछ भी कर लो, पर जब तक आपकी अंदर से स्किन क्लीन नहीं है तब तक आपका चेहरा अच्छा नहीं दिखता है। मेकअप का भी लुक नहीं आता है अगर आपका फेस क्लीन नहीं है तो। इसीलिए मैं आपको हमेशा सलाह दूंगी, skin care is very important. आपको जितना ज़्यादा पॉसिबल हो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स ही यूज़ करने चाहिए। मेकअप तो बाहरी खूबसूरती के लिए होता है। <laughs> जी हाँ, फेस मास्क को मैंने बहुत अच्छे से लगा लिया, इसे सूखने देना है, पंद्रह से बीस मिनट तक सिर्फ रखना है। उसके बाद आपको इसे वॉश कर लेना है।
नॉर्मल वाटर से वॉश करने के बाद गाइस मेरा फेस कुछ इस तरीके से है। आप देख रहे हैं सिर्फ और सिर्फ अभी आपके सामने नेचुरल रिजल्ट्स दे रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्लीन और ब्राइट एंड अप लग रहा है। ये फेस मास्क बहुत ही औसम है, कोई भी लगा सकता है, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है और ऐसा ही निखार आपको भी मिलने वाला है। और आपको फॉलो लाइक सब्सक्राइब करना ही करना है। Thank you for supporting, see you next time, bye bye, take care.